नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और दोस्तों आज हम पढ़ने जा रहे हैं हिंदी व्याकरण का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसका नाम है उपसर्ग। और ये टॉपिक हम पढ़ेंगे राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर की कक्षा नौ से बारह तक के लिए जो एक हिंदी व्याकरण की बुक चलती है उनके अनुसार हम इस वीडियो में आ, हिंदी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ेंगे उपसर्ग, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है और ऐसा कोई कंपटीशन नहीं है जिसमें ये उपसर्ग से संबंधित प्रश्न नहीं पूछा जाता है। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर एग्जाम में इस टॉपिक से प्रश्न आता है। तो आइए देखते हैं। ये नवीन हिंदी व्याकरण एवं रचना नाम से किताब चलती है राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर के द्वारा कक्षा नौ से बारह के लिए। तो इसमें हम पढ़ेंगे उपसर्ग। तो ये इसका पूरा विवरण है किताब का और इसकी पीडीएफ भी आपको जो मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल Shri Ram Classes के नाम से है, आप वहाँ से ये प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें हम पढ़ेंगे उपसर्ग जो कि अपना टॉपिक आता है, पेज नंबर इसमें दे रखे हैं, हम सीधा उसी पर चलेंगे। ये सातवें नंबर का जो आठवें नंबर का टॉपिक है इसमें उपसर्ग परिभाषा एवं प्रकार, जो कि सिक्सटी सेवन नंबर यानी कि सड़सठ नंबर पेज पर जो मिलेगा ये। तो आइए सीधा चलते हैं हम पेज नंबर सड़सठ पर। तो ये है उपसर्ग पाठ जिसमें सबसे पहले दी गई है उपसर्ग की परिभाषा। तो आइए देख लेते हैं उपसर्ग किसे कहते हैं। तो उपसर्ग वे शब्दांश जो किसी मूल शब्द के पूर्व में लगकर नए शब्द का निर्माण करते हैं, अर्थात नए अर्थ का बोध कराते हैं, उनको हम उपसर्ग कहते हैं। ये शब्दांश होने के कारण इनका स्वतंत्र रूप से कोई अपना महत्व नहीं होता है, किंतु ये किसी शब्द के पूर्व में या संश्लिष्ट अवस्था में लगकर उस शब्द का एक विशेष अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं। जैसा कि एक शब्द है हमारे पास में हार, तो हार एक शब्द है, इसके साथ कुछ शब्दांश प्रयुक्त होने पर ये नए शब्द बनाते हैं। जैसे इसमें हार में आ जोड़ते तो ये आहार बनता है जिसका अर्थ होता है भोजन, और हार में अगर हम उप जोड़ते हैं तो ये उपहार बनता है जिसका अर्थ होता है भेंट। हार में अगर हम प्र जोड़ते तो ये बनता है प्रहार, और प्रहार का अर्थ होता है चोट करना। एक होता है विहार जिसमें हम वी जोड़ते हैं तो इसका अर्थ होता है भ्रमण करना। परिहार यानी कि त्यागना, प्रतिहार यानी कि द्वारपाल, संहार यानी कि मारना, उद्धार यानी कि मोक्ष। तो आपने देखा कि ये सारे हार शब्द थे और इनके आगे कुछ हम विशेष शब्दांश जोड़कर इनको हमने अर्थ में परिवर्तन करवाया। तो इस प्रकार के जो शब्दांश होते हैं उनको हम उपसर्ग कहते हैं। तो ये जो शब्द हार के साथ में लगे आ, उप, प्र, वि, परि, प्रति, सम, उत, ये सारे शब्दांश उपसर्ग की श्रेणी में आते हैं।
हिंदी में उपसर्ग तीन प्रकार के होते हैं। हिंदी में जो उपसर्ग होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला है संस्कृत के उपसर्ग, इसमें हम संस्कृत के उपसर्ग देखेंगे। दूसरा आता है खुद हिंदी के उपसर्ग और तीसरा आता है विदेशी उपसर्ग। तो इन तीनों उपसर्ग के बारे में इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले देखते हैं संस्कृत के उपसर्ग। तो संस्कृत के जो उपसर्ग होते हैं वो बाईस उपसर्ग होते हैं। संस्कृत में बाईस उपसर्ग होते हैं इनकी संख्या, और ये उपसर्ग हिंदी में भी वैसे वैसे ही प्रयुक्त होते हैं, इसलिए इनको संस्कृत के उपसर्ग कहा जाता है। अब हम कुछ उपसर्ग देखेंगे, उनका अर्थ देखेंगे और जिन शब्दों के साथ वो लग रहे हैं उसको हम उपसर्ग युक्त शब्द कहेंगे, वो भी हम साथ में देखने वाले हैं। तो सबसे पहला उपसर्ग इसमें अति, जिसका अर्थ होता है अधिक या फिर परे। जैसे अतिशय है, अतिक्रमण, अतिवृष्टि, अतिशीघ्र, अत्यंत। ये जो अत्यंत है ये सारे यण संधि के कारण इनमें अति उपसर्ग आएगा। अति प्लस अंत, अति प्लस अधिक, अत्याचार, अतीन्द्रिय, अत्युक्ति, अत्युत्तम, अत्यावश्यक, अतीव। ये सारे जो शब्द हैं इनमें सभी में अति उपसर्ग आता है। अब बात करते हैं हम अधि उपसर्ग की। तो अधि का अर्थ होता है प्रधान या फिर श्रेष्ठ। जैसे अधिकरण, अधिनियम, अधिनायक, अधिकार, अधिमास, अधिपति, अधिकृत, अध्यक्ष। अध्यक्ष भी जो यण संधि के नियम से इसमें अधि उपसर्ग है। और अधीक्षण या अध्यादेश, अधीन, अध्ययन, अधीक्षक, अध्यात्म और अध्यापक, ये सारे जो अधि उपसर्ग के उदाहरण हैं। अब बात करते हैं हम अनु उपसर्ग की। तो अनु का अर्थ होता है पीछे या फिर समान। जैसे अनुकरण, अनुकूल, अनुचर, अनुज, अनुशासन, अनुरूप, अनुराग, अनुक्रम, अनुनाद, अनुभव, अनुशंसा, अन्वय, अन्वीक्षण, अन्वेषण, अनुच्छेद, अनुदित। ये सारे जो अनु उपसर्ग से संबंधित कुछ शब्द हैं जिनके साथ में अनु उपसर्ग लगा हुआ है। अब बात करते हैं हम अप उपसर्ग की, जिसका अर्थ होता है अप का मतलब होता है जैसे अपकार, अपमान, अपयश, अपशब्द, अपकीर्ति, अपराध, अपव्यय, अपहरण। इसके अलावा भी अप के कुछ और उदाहरण हैं, अपकर्ष, अपशकुन और अपेक्षा। अब बात करते हैं हम अभि उपसर्ग की। तो अभि उपसर्ग में जो इसका हिंदी अर्थ है वो होता है साथ, सा, पास या फिर सामने, नज़दीक या फिर सामने। तो अभी जैसे अभिनव, अभिनय, या अभिवादन, अभिमान, अभिभाषण, अभियोग, अभिभूत, अभिभावक, अभ्युदय। अभ्युदय है जो ये यण संधि के नियम से ही बन रहा है। इसके अलावा अभिषेक, अभ्यर्थी, अभीष्ट, अभ्यंतर, अभित्सा, अभिप्सा, अभ्यास। तो ये कुछ नियम इसमें यण संधि के कारण जो इसमें अभी उपसर्ग जो दिखेगा, देखने में वो अभी उपसर्ग नहीं है, लेकिन यण संधि के नियम से उसमें उपसर्ग अभी आएगा। बात करें अगर हम अ उपसर्ग की, तो अ उपसर्ग का अर्थ होता है बुरा या फिर हीन। जैसे अवगुण, अवनति, अवधारणा, अवज्ञा, अवगति, अवतार, अवसर, अवकाश, अवलोकन, अवशेष, अवतरण, इन सभी शब्दों में जो अ उपसर्ग है। आ उपसर्ग की बात करें जिसका अर्थ होता है तक या फिर से। आजीवन, आगार, आगम, आमोद, आशंका, आरक्षण, आमरण, आगमन, आकर्षण, आबल, वृद्ध या आघात, ये सारे जो आ उपसर्ग वाले शब्द हैं। बात करें उत या फिर जिसका अर्थ होता है उत्कृष्ट यानी कि श्रेष्ठ या फिर ऊपर, तो उत उपसर्ग का जो अर्थ है वो है श्रेष्ठ या फिर ऊपर। जैसे उत्पन्न, उत्पत्ति, उत्पीड़न, उत्कंठा, उत्कर्ष, उत्तम, उत्कृष्ट, उदय, उन्नत, उल्लेख, उद्धार, उच्छ्वास, उज्ज्वल, उच्चारण, उच्च श्रृंखलन और उद्गम। ये सारे शब्द ऐसे हैं जिन सभी में जो उत उपसर्ग लग रहा है। अब बात करते हैं हम उप उपसर्ग की। उप उपसर्ग का हिंदी अर्थ होता है पास या फिर सहायक। जैसे उपकार, उपवन, उपनाम, उपचार, उपहार, उपसर्ग। अच्छा, उपसर्ग में भी उप उपसर्ग है। ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि उपसर्ग में कौन सा उपसर्ग है, तो उसमें उपसर्ग है, उप उपसर्ग है। उपमंत्री, उपयोग, उपभोग, उपभेद, उपयुक्त, उपभोग, उपेक्षा, उपाधि, उपाध्यक्ष। तो ये सारे जो उप उपसर्ग वाले शब्द हैं। अब चलते हैं हम दुर उपसर्ग की। तो दुर उपसर्ग का जो अर्थ होता है वो होता है बुरा या फिर कठिन या विपरीत। जैसे दुराशा, दुराग्रह, दुराचार, दुर्वस्था, दुरुपयोग, दुर्भिसंधि, दुर्गुण, दुर्दशा, दुर्घटना, दुर्भावना और दुरूह। ये सारे जो दुर उपसर्ग वाले शब्द हैं। अब देखेंगे हम दुष उपसर्ग वाले। तो दुष उपसर्ग वाले जो शब्द हैं वो इस प्रकार आएंगे, जिसका अर्थ होता है बुरा, विपरीत या कठिन। दुश्चिंता, दुस्शासन, दुष्कर्म, दुष्कर, दुस्साहस, दुस्साध्य, इन सब में जो दुष उपसर्ग आता है।
नेक्स्ट बात करते हैं हम नी उपसर्ग की। तो नी उपसर्ग का अर्थ होता है बिना या विशेष। जैसे कुछ शब्द हैं इसमें जिसमें नी उपसर्ग लग रहा है। निडर, निगम, निवास, निदान, निहत, निबंध, निदेशक, निक्कर, निवारण, न्यून, न्याय, न्यास, निषेध या निषिद्ध, ये सारे नी उपसर्ग वाले शब्द हैं। अब बात करते हैं हम निर उपसर्ग की। तो निर उपसर्ग का अर्थ होता है बिना या फिर बाहर। जैसे निरपराध, निराकार, निराहार और निरक्षर, निराधार, निरादर, निरहंकार, निरामिष, निर्जर, निर्धन, निर्यात, निर्दोष, निर्वलंब और निरोग, नीरस, निरीह, निरीक्षण, ये सारे के सारे जो निर उपसर्ग के उदाहरण हैं। अब बात करते हैं निस उपसर्ग की, जिसका अर्थ होता है बिना या फिर बाहर। जैसे निश्चल, निश्चय, निष्काम, निष्कर्म, निष्पाप, निष्फल, निस्तेज और निसंदेह, इन सब में जो निस उपसर्ग आता है। अब बात करते हैं प्र उपसर्ग की। तो प्र उपसर्ग में अर्थ होता है इसका आगे या फिर अधिक। जैसे प्रदान, प्रबल, प्रयोग, प्रचार, प्रसार, प्रहार, प्रयत्न, प्रभंजन, प्रपौत्र या प्रारंभ। इसके साथ इसके कुछ उदाहरण और हैं। प्रोज्वल, प्रेत, प्राचार्य, प्रायोजक, प्रार्थी, ये सारे प्र उपसर्ग के उदाहरण हैं। अब देखते हैं हम परा उपसर्ग की, जिसका अर्थ होता है विपरीत, पीछे या अधिक। पराजय, पराभव, पराक्रम, परामर्श, परावर्तन, पराविद्या, पराकाष्ठा, इन सभी में जो परा उपसर्ग आता है। अब बात करते हैं हम परि उपसर्ग की, जिसका अर्थ होता है चारों ओर या फिर पास में। जैसे परिक्रमा, परिवार, परिपूर्ण, परिमार्जन, परिहार, परिक्रमण, परिभ्रमण, परिधान, परिहास, परिश्रम, परिवर्तन, परीक्षा। परीक्षा में कौन सा उपसर्ग है? तो परि, छोटा परि यानी परि उपसर्ग आता है। पर्याप्त, पर्यटन, बहुत ही कई बार पूछा जा चुका है ये पर्यटन का इसमें, तो पर्यटन में जो परि उपसर्ग आता है। परिणाम, परिमाण, पर्यावरण, पर्यावरण में भी परि उपसर्ग आता है। पर्यंत, परिच्छेद, इस पर्यंत में भी जो परि उपसर्ग आता है, कई बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है अठारहवां उपसर्ग अपना प्रति। प्रति का अर्थ होता है प्रत्येक या फिर विपरीत। जैसे प्रतिदिन, इसमें भी जो यण संधि के नियम से उपसर्ग निकलेंगे। प्रतिदिन, प्रत्येक, प्रतिकूल, प्रतिहिंसा, प्रतिरूप, प्रतिध्वनि, प्रतिनिधि, प्रतीक्षा, प्रत्युत्तर, प्रत्याशा, प्रतीति, ये सारे जो प्रति उपसर्ग के उदाहरण हैं।
अब देखेंगे हम वी उपसर्ग के, जिसका अर्थ होता है भिन्न या फिर विशेष। तो इसमें होता है विजय, विज्ञान, विदेश, वियोग, विनाश, विपक्ष, विलय, विहार, विख्यात, विधान, व्यवहार, व्यर्थ, व्यायाम, व्यंजन, व्याधि, व्यसन, व्यूह। इसमें भी यण संधि के हिसाब से जो वी है जो बाहर आ जाएगा। अब बात करते हैं हम सु उपसर्ग की। सु का अर्थ होता है अच्छा, तो इससे भी कई उपसर्ग परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो देखते हैं इसमें कौन कौन से शब्द हैं। सुगंध, सुगति, सुबोध, सुयश, सुमन, सुलभ, सुशील, सुअवसर, स्वागत, स्वल्प और सुक्ति। ये सु स्वागत और स्वल्प ये जो दोनों शब्द कई बार जो पूछे गए। सुक्ति में भी सु उपसर्ग आता है, लेकिन सु छोटा होता है उपसर्ग में। बात करते हैं सम उपसर्ग की, तो सम उपसर्ग का जो अर्थ होता है वो होता है अच्छी तरह या फिर पूर्ण शुद्ध। जैसे संकल्प, संकल्प और संतोष, संचय, संगठन, संचार, संलग्न, संयोग, संहार, संशय या संरक्षा, इन सब में सम उपसर्ग आता है। बात करते हैं हम अन उपसर्ग की, जो अंतिम उपसर्ग है बाईसवां। संस्कृत के उपसर्ग हम पढ़ रहे हैं, अब हम पढ़ेंगे हिंदी के उपसर्ग। जैसे अनुपसर्ग तो नहीं, जिसका अर्थ होता है बुरा। जैसे अनंत, अनादि, अनेक, अनाहुत, अनुपयोगी, अनागत, अनिष्ट, अनिह, अनुप्रयुक्त, अनुपम, अनुचित या अनन्य। तो ये तो हमने बाईस उपसर्ग पढ़े, वो पढ़े थे संस्कृत के उपसर्ग जो कि पूरे पूरे हिंदी में यूं के यूं काम में लिए जाते हैं। इन उपसर्ग के अतिरिक्त संस्कृत के कुछ और उपसर्ग अंतर्ध्यान, अंतर्दान, अंतर्दशा, अंतर्राष्ट्रीय, अंतरिक्ष, अंतर्देशीय। एक आता है पुनर्। इस पुनर् के भी कई सारे उदाहरण हैं। पुनर्जन्म, पुनरागमन, पुनरुदय, पुनर्विवाह, पुनर्मूल्यांकन, पुनर्जागरण। फिर आता है प्रादुर। तो प्रादुर उपसर्ग के कई सारे उदाहरण हैं, प्रा, प्रादुर्भाव, प्रादुर्भूत। नेक्स्ट है पूर्व। तो पूर्व उपसर्ग के कई उदाहरण आपके सामने हैं। पूर्वज, पूर्वाग्रह, पूर्वार्ध, पूर्वाहन, पूर्वानुमान। फिर आता है प्राक, जैसे प्राकथन, प्राकलन, प्रागैतिहासिक। ये प्रागैतिहासिक शब्द कई बार पूछा गया है कि इसमें कौन सा उपसर्ग है, कौन सा प्रत्यय है, इसमें दो या दो से अधिक उपसर्ग प्रत्यय, इस प्रकार से प्रश्न इसका पूछते हैं। प्राग देवता, प्रागमुख या प्राग कर्म। फिर आते हैं पुरुष। तो पुरुष के भी जो कई सारे उदाहरण हैं। तो पुरुष के जो पुरस्कार हैं, पुरस्चरण हैं, पुरस्कृत हैं।
नेक्स्ट बात करते हैं हम बहिर की। तो बहिर में भी कई सारे शब्द आते हैं, जैसे बहिर, बहिरागत, बहिर्जात, बहिर्भाव, बहिरंग, बहिर्गमन। नेक्स्ट है फिर बहिष। तो बहिष क्या आएंगे? बहिष्कार, बहिष्कृत। आत्म शब्द के कई सारे उपसर्ग के उदाहरण हैं, आत्मकथा, आत्मघात, आत्मबल, आत्मचरित, आत्मज्ञान। इसके अलावा सह उपसर्ग के भी उदाहरण आते हैं, जैसे सहपाठी, सहकर्मी, सहोदर, सहयोगी, सहानुभूति, सहचर। और भी आते हैं इसमें स्व उपसर्ग। तो स्व उपसर्ग में जैसे स्वतंत्र हैं, स्वदेश हैं, स्वराज्य हैं, स्वाधीन हैं, स्वरचित हैं, स्वनिर्मित हैं या स्वार्थ हैं। ये जो स्व उपसर्ग हैं ये स्वागत वाले से बिल्कुल ही भिन्न है। इसमें कभी भी स्वागत में स्व उपसर्ग नहीं आता, इसलिए कंफ्यूज करने वाले ये प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो स्वागत में सु उपसर्ग आता है। फिर है पूरा। तो पूरा से भी जो कई शब्द बनते हैं, जैसे पुरातन है, पुरातत्व है, पूरा पथ है, पुराण है या फिर पुरावशेष। नेक्स्ट है स्वयं। तो स्वयंभू, स्वयंवर, स्वयं सेवक, स्वयं पाणी, स्वयं सिद्ध। इसके अलावा और भी कुछ हम उपसर्ग देखते हैं जो संस्कृत के अलावा हिंदी में प्रयुक्त होते हैं, जैसे आविश, तो आविष्कार हैं, आविष्कृत हैं। और आता है इसमें आविर, आविर्भाव हैं, आविर्भूत हैं। प्रातर, प्रातः काल है, प्रातः वंदना है, प्रातः स्मरणी है, ये सारे प्रातः उपसर्ग आते हैं। इति, तो इतिहास है, इसमें इति उपसर्ग आता है। इति श्री में भी इति उपसर्ग आता है, इत्यादि में भी इति उपसर्ग आता है। इतिवृत्त। अलम, अलंकार हैं, अलंकृत हैं, अलंकार हैं, अलंकरण हैं, इन सब में अलम उपसर्ग आता है। तिरस, तिरस्कार है, तिरस्कृत है, ये तिरस उपसर्ग इसमें आता है। तत्, तल्लीन है, तन्मय है, तद्धित है, तदंतर, तत्काल, तत्सम, तद्भव, तद्रूप, इन सब में जो तत् उपसर्ग आता है। अमा, तो अमा उपसर्ग आता है अमावस्या में और एक अमात्य में, इन दोनों में अमा उपसर्ग आता है। सत, तो सत्कर्म है, सत्कार है, सदगति है, सज्जन है, सत सच्चरित्र हैं, सदधर्म है, सदाचार है। ये सारे जो संस्कृत में काम में आने वाले उपसर्ग हैं जो कि हिंदी में भी काम आते हैं। अब हम देखेंगे हिंदी के उपसर्ग। तो हिंदी में भी जो बाईस उपसर्ग आते हैं, टोटल इसमें बाईस उपसर्ग दिए गए हैं। तो आइए देख लेते हैं हिंदी के भी उपसर्ग कौन कौन से हैं। पहला है अन। <clears throat> अन का अर्थ होता है नहीं, जैसे अनपढ़, अनजान, अनबन, अनमोल, अनहोनी, अनदेखी, अनचाहा, अनसुना।
फिर नेक्स्ट उपसर्ग आता है अध। जैसे अध का अर्थ होता है आधा, जैसे अध मरा, अध पका, अध जला, अध गला, अध कचरा, अध खिला, अध नंगा, इन सब में जो अध उपसर्ग आता है। फिर आता है उप उ उपसर्ग। तो उ उपसर्ग के कई सारे शब्द देखते हैं, जैसे उचक्का है, उजड़ना है, उछलना है, उखाड़ना है, उतावला है, इन सभी में उ उपसर्ग आता है। उन, उन यानी कि एक कम, जैसे उनतीस हैं, उन्नीस हैं, उनचालीस हैं, उनचास हैं, उनसठ हैं और उन्नासी हैं। अब बात करते हैं औ। औ का अर्थ होता है अब, जैसे अवगुण है, अवगढ़ है, अवसर है, अवगट है, अवतार है। नेक्स्ट है कु। कु का अर्थ होता है बुरा, जैसे कुरूप है, कुपुत्र है, कुकर्म है, कुख्यात है, कुमार्ग है, कुचाल, कुचक्र, कुरीति, ये सारे कु उपसर्ग के उदाहरण हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम चौ। चौ का अर्थ होता है चार। चौ, चौराहा है, चौमासा है, चौपाया है, चौरंगा है, चौकन्ना है, चौमुखा है, चौपाल है। ये अगला उपसर्ग है पंच। पच, पच का अर्थ होता है पांच, जैसे पचरंगा, पचमेल, पचकुटा, पचमंडी, ये सारे पच उपसर्ग के उदाहरण हैं। फिर आता है पर उपसर्ग। पर का मतलब दूसरा, जैसे परहित, परदेसी, परजीवी, परकोटा, परदादा, परलोक, परकाज, परोपकार। फिर आता है मैं बर उपसर्ग। बर का अर्थ होता है पूरा, जैसे बरपेट, भरपूर, बरकम, बरसक, बरपार, बरमाई, बरपाई, ये सारे जो बर उपसर्ग के उदाहरण हैं। बिन, बिन का अर्थ होता है बिना, जैसे बिन खाया, बिन ब्याहा, बिन बोया, बिन मांगा, बिन बुलाया, बिन बाजा या बिन जया। नेक्स्ट है ती, जैसे तीन, जिसका अर्थ होता है तीन, ती का मतलब होता है तीन। तिरंगा, तीन रंग वाला, तिराहा, तीन राहों वाला, तिपाई, तिकोन, ती माही। दू का अर्थ होता है दो या फिर बुरा, जैसे दू रंगा, दुलती, दू नाली, दू राहा, दुपहरी, दू गुना, दू काल, दुबला। नेक्स्ट है का। का उपसर्ग है, जैसे बुरा अर्थ होता है इसका, कायर, का पुरुष, काजल। नेक्स्ट है स उपसर्ग, जिसका अर्थ होता है सहित, जैसे सपूत, सफल, सबल, सगुण, सजीव, सावधान, सकर्मक। तो सकर्मक में जो स उपसर्ग आता है। चिर, चिर का अर्थ होता है सदैव, और इसका जो।
चिर परिचित हैं, चिर स्थायी हैं, चिर स्मरणीय हैं या चिर प्रतीक्षित हैं। और एक इसमें उपसर्ग है न, न का अर्थ नहीं, जैसे नकुल, नास्तिक, नग, नपुंसक, नगण्य और नेति, इन सभी में न उपसर्ग आता है। फिर उपसर्ग आता है बहु, यानी कि ज़्यादा, बहुमूल्य, बहुवचन, बहुभुज, बहुमत। और कुछ शब्द और हैं इसमें हिंदी के उपसर्ग के, जैसे आप, आप का अर्थ होता है स्वयं, आप काज, आप बीती, आप कही, आप सुनी। नाना विविध, नाना प्रकार का, नाना रूप, नाना जाति, नाना विकार। क उपसर्ग का होता है जिसका अर्थ होता है बुरा, कपूत, कलंक, कठोर, ये इसके उदाहरण हैं। सम उपसर्ग संस्कृत में भी था और इसमें भी है, लेकिन ये समपूरा है, वो हलंत था। तो सम का अर्थ होता है समान, जैसे समतल, समदर्शी, समकोण, समकक्ष, समकालीन और समचतुर्भुज। तो ये तो थे हिंदी और संस्कृत के उपसर्ग। हम देखेंगे विदेशी उपसर्ग। तो विदेशी उपसर्ग टोटल है जो इसमें भी हमारे जो बाईस उपसर्ग आते हैं। फिर हम इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। तो आइए देख लेते हैं इनमें कौन कौन से विदेशी उपसर्ग कौन से हैं। हिंदी भाषा में अन्य भाषाओं के शब्द भी प्रयुक्त होते हैं, फलतः उनके उपसर्ग को हिंदी के में जो विदेशी उपसर्ग की संज्ञा दी गई। जैसे बे, जैसे बे का अर्थ है रहित, बेगर, बेवफा, बेदर्द, बेसमझ, ये उर्दू में भी काम आते हैं, ये उर्दू के भी जो उपसर्ग कहलाते हैं। तो बेवफा, बेदर्द, बेसमझ, बेवजह, बेहया, बेहिसाब। फिर कुछ आता है दर, दर का अर्थ होता है मैं, जैसे दर असल, दरबार, दरखास्त, दर हकीकत, दरमियान। एक शब्द है बा, तो बा उपसर्ग का अर्थ होता है सहित, जैसे बा इज्जत, बा मुलायजा, बा अदब, बा कायदा। एक उपसर्ग आता है कम, जिसका अर्थ होता है अल्प, थोड़ा, कम अक्ल, कम उम्र, कमजोर, कम समझ, कम वक्त। ये अधिकतर जो इसमें उपसर्ग दिख रहे हैं वो सारे के सारे जो उर्दू के उपसर्ग हैं, उर्दू के शब्द हैं, और इसमें उर्दू के उपसर्ग भी काम में लिए जाते हैं हिंदी में। फिर नेक्स्ट है, अगला है इसमें उपसर्ग पांचवा ला, जिसका अर्थ होता है परे या बिना, जैसे ला इलाज, लावारिश, लापरवाह, लापता, लाजवाब, इन सब में जो ला उपसर्ग है। एक उपसर्ग है ना, जिसका अर्थ होता है नहीं, जिसका उदाहरण है नापसंद, नाकाम, नाबालिग, नाजायज, नालायक, नाराज, नादान। नेक्स्ट है सातवां हर उपसर्ग, जिसका अर्थ होता है प्रत्येक, जैसे हरदम, हर वक्त, हर रोज, हर हाल, हर मुकाम, हर घड़ी। खुश उपसर्ग का अर्थ होता है श्रेष्ठ, जैसे खुशनुमा, खुशहाल, खुशबू, खुशखबरी, खुश मिजाज, इन सभी में जो खुश उपसर्ग होता है।
बद जिसका अर्थ होता है बुरा, बदबू, बदचलन, बदमाश, बदमिजाज, बदनाम, बदकिस्मत, इन सभी में बद उपसर्ग आता है। नेक्स्ट है दसवां उपसर्ग सर, जिसका अर्थ होता है मुख्य या प्रधान, जैसे सरपंच, सरताज, सरदार, सरकार। ग्यारहवा उपसर्ग है ब, जिसका अर्थ होता है सहित, बखूबी, बतौर, बशर्त, बदौलत। <clears throat> बारहवा उपसर्ग इसमें बिला, यानी कि बिना, बिला कसूर, बिला वजह, बिला कानून। तेरहवा उपसर्ग इसमें बेश, अत्यधिक, बेशकीमती, बेशकीमत। चौदह उपसर्ग इसमें नेक, जैसे भला अर्थ होता है इसका नेक राह, नेक नाम, नेक दिल, नेक नियत। पंद्रहवा उपसर्ग इसमें एन, जिसका अर्थ होता है ठीक, एन वक्त, एन जगह, एन मौके। सोलहवा उपसर्ग है हम, जिसका अर्थ होता है साथ, हमराज, हमदम, हम वतन, हम सफ़र, हम दर्द। सत्रहवा उपसर्ग है अल, निश्चित, अलगरज, अलविदा, अलबत्ता, अलबेता। अठारहवा उपसर्ग है गैर, जिसका अर्थ होता है रहित, बिन, गैर हाजिर, गैर मर्द, गैर वाजिब। उन्नीसवा ये अंग्रेजी का उपसर्ग है हेड, जिसका अर्थ होता है प्रमुख, head master, head office, head boy. ये बीसवा भी है जो अंग्रेजी का ही उपसर्ग है, हाफ, आधा होता है इसका अर्थ, हाफ कमीज, half ticket, half pant, half shirt. इक्कीसवां उपसर्ग है सब, ये भी अंग्रेजी का उपसर्ग है। उप, जिसमें हम अर्थ होता है सब का मतलब उप, जैसे sub register, registrar, sub committee, sub inspector. और बारहवां उपसर्ग है अंतिम अंग्रेजी का उपसर्ग, ये भी को, जिसका अर्थ होता है सहित, कोऑपरेटिव, कोऑपरेशन, को एजुकेशन। तो दोस्तों ये तो थे अंग्रेजी के कुछ और उर्दू के हिंदी में प्रयुक्त होने वाले उपसर्ग। अब हम देखेंगे कि उपसर्ग के कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। इसे उपसर्ग इस पाठ में ही लास्ट में प्रश्न दे रखे हैं, उनका हम प्रश्न देख लेते हैं। और दोस्तों ये कुछ पाँच सात प्रश्न हैं, छः प्रश्न, इन छः ही प्रश्नों के उत्तर आपको कमेंट करने हैं। अगर आपने ध्यान से ये वीडियो देखा है तो इनके उत्तर आप जरूर कमेंट करेंगे। पहला प्रश्न है, अन उपसर्ग का प्रयोग किसमें हुआ है? तो ऑप्शन है अनुचर, अनुज, अनुपयोग, अनुगामी। तो आपको बताना है कि इसमें अनुपसर्ग कौन से शब्द में हुआ है। दूसरा प्रश्न है, कौन सा शब्द उपसर्ग युक्त नहीं है, यानी कि किसमें उपसर्ग नहीं है? जैसे भरपेट, प्रतिदिन, अध्यक्ष, रसोईघर, इनमें से किसमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? तीसरा प्रश्न है, हार में आ उपसर्ग लगने पर आहार बनता है, जिसका अर्थ होता है भोजन। हार में कौन सा उपसर्ग लगाने पर उसका अर्थ बनेगा छोड़ना। उप, वी, प्रति, परि, तो इसमें से किसको हार के साथ लगाने पर उसका अर्थ छोड़ना बनेगा वो हमें बताना है। चौथा प्रश्न है, उन्नीस शब्द का उपसर्ग और मूल शब्द पृथक करना है।
उन्नीस उत प्लस नीस, उन प्लस बीस, उन प्लस बीस या ऊन प्लस इश। इसमें से कौन सा उन्नीस में उपसर्ग और मूल शब्द है वो आपको बताना है। पांचवा प्रश्न है, दुष्कर्म शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? दुष, दुष, दुस, दुह या दुष। इसमें से कौन से शब्द का प्रयोग उपसर्ग के रूप में हुआ है वो आपको बताना है। छठा प्रश्न है, संस्कृत में मुख्यतः उपसर्ग माने गए हैं बीस, बाईस, अठारह, तीस। तो इन छह ही प्रश्नों के उत्तर आपको कमेंट करना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहाँ इस वीडियो को जो पीडीएफ है वो आप प्राप्त कर सकते हैं इस किताब, और साथ ही आप मेरे को जो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। दोनों लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, उसमें हम प्रत्यय के बारे में चर्चा करेंगे। ये प्रत्यय में हम जानेंगे। तो जल्दी मिलते हैं प्रत्यय के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।